Good morning friends, so welcome to the Prelims Booster session. हमारा आज का पहला टॉपिक है Aadhaar details for crime inquiry. तो ये आपका गवर्नेंस से रिलेटेड टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसमें जो unique identification authority of India ने दिल्ली हाई कोर्ट को ये बताया है कि अगर किसी क्राइम सीन से फिंगरप्रिंट्स मिलते हैं तो उसको जो है फिंगरप्रिंट्स को हम आधार डेटाबेस के साथ यूज़ करके ये नहीं कर सकते कि हम क्रिमिनल को आइडेंटिफाई कर लें, ठीक है। तो मतलब हम फिंगरप्रिंट्स या बायोमेट्रिक्स का यूज़ करते हुए आधार डेटाबेस में से सर्च नहीं कर सकते कि वो कौन से क्रिमिनल के डेटाबेस है, ठीक है, या I am sorry कौन से क्रिमिनल का जो है वो फिंगरप्रिंट है। तो अब ये केस है क्या कि दिल्ली हाई कोर्ट के पास एक केस आया 2018 का, रॉबरी और मर्डर का, ज्वेलरी शॉप का, और उसमें जो प्रोसिक्यूशन था उन्होंने डिमांड किया कि क्या UIDAI जो है वो आइडेंटिफाई कर पाएगा आधार डेटाबेस में से कि जो ये हमको बायोमेट्रिक मिला है फिंगरप्रिंट के के नाम पर, तो क्या उसका यूज़ करते हुए आधार डेटाबेस में से हम अपने सिटीजन्स या फिर रेजिडेंट्स जिनके पास आधार हैं उनके पूरे डेटाबेस को खंगाल कर हम क्या खंगाल कर हम क्या हम देख सकते हैं कि किसका ये जो है फिंगरप्रिंट है। तो इसको जो है मना कर दिया है आपके UIDAI ने कि हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। इसके लिए उन्होंने कुछ आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं। ऑफ कोर्स उन्होंने बोला कि सेक्शन 29 जो है वो रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज करता है ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए। फिर जो रेगुलेशन 3 है आधार एक्ट का, ऑफ कोर्स ये सेक्शन 29 भी आधार एक्ट का ही है, तो रेगुलेशन 3 जो है आधार एक्ट का वो भी जो बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन है उसको तो खासकर किसी के साथ भी शेयर करने से जो है वो मना करता है किसी भी रीज़न की वजह से, ठीक है। लेकिन जो है आधार UIDAI ने ये भी बोला कि हमारे पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी भी नहीं है कि हम फिंगरप्रिंट्स को जो है के बेसिस पर जो है हम आधार डेटाबेस को सर्च कर सकें। उन्होंने बोला कि हम सिर्फ फिंगरप्रिंट या बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन का किस वजह किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, सिर्फ कंफर्मेशन के लिए। मतलब आपका जब जब आप मोबाइल सिम लेते हो या आप कुछ भी खरीदते हो, जब आपका उसमें बायोमेट्रिक डाला जाता है तो आप जब अपना नाम भी बताते हो उसमें, तो बस जो है आधार डेटाबेस आपको हाँ या ना बताता है, ठीक है। मतलब कि जिस पर्सन ने जो सिम कार्ड ले रहा है उसने जो अपना नाम बताया और जो उसने अपना फिंगरप्रिंट दिया वो हमारे डेटाबेस से मैच हो रहा है, तो येस या नो की तरह बाइनरी में जो है वो बात करता है अब आपका आधार डेटाबेस। ऐसा नहीं होता कि आप उसमें फिंगरप्रिंट जो है वो डालो किसी का और वो सर्च करके बता देगी किसका ये फिंगरप्रिंट है, ठीक है। तो येस और नो के कंटेक्स्ट में सिर्फ डी डुप्लीकेशन को रोकने रोकने के लिए ही जो है, I am sorry duplication को रोकने के लिए ही जो है वो इसका जो है आधार का यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। सो अब जो है कुछ एक्सेप्शन ज़रूर हैं इसमें, ठीक है। अगर इंटरेस्ट जो है in the interest of national security जो है जॉइंट सेक्रेटरी जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं वो कह सकते हैं कि बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन या आधार नंबर या उससे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है उसको निकालने के लिए जॉइंट सेक्रेटरी की परमिशन लेनी पड़ेगी और उस डिसीजन को ओवरसाइट कमेटी भी जो है वो एक बार रिव्यू ज़रूर करेगी, ठीक है, जो कि जो डिसीजन ऑफ कोर्स छः महीने के लिए वैलिड रहेगा। और अगर कोई कोर्ट का ऑर्डर आता है तो सिर्फ क्या क्या डिटेल्स निकाली जा सकती हैं आधार डेटाबेस से, एक इंडिविजुअल का आधार नंबर, उसकी फ़ोटोग्राफ और उसकी डेमोग्राफिक इन्फॉर्मेशन, ठीक है। बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद भी नहीं निकाली जा सकती है, सिर्फ नेशनल सिक्योरिटी के कंटेक्स्ट में वो भी एक जो है आधार कार्ड, आधार एक्ट जो है वो अलाउ कर रहा है, किस एक एक्सेप्शन दे रहा है, तब सिर्फ उसका यूज़ किया जा सकता है, कोर्ट के ऑर्डर में भी उसका यूज़ नहीं किया जा सकता, ठीक है। अब हम देखते हैं कि आपके unique identification authority of India क्या है। ये एक स्टेचुटरी अथॉरिटी है, ऑफ कोर्स आधार एक्ट के अंडर इसको बनाया गया है। 68 करोड़ आधार नंबर्स जो है हम ऑलरेडी जनरेट कर चुके हैं, ये अक्टूबर 2021 तक का आंकड़ा है। UIDAI जो है आपकी ministry of electronics and information technology के अंडर ही आती है, ठीक है। सो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है स्टार्टअप पॉलिसी ऑफ दिल्ली। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने अपनी दिल्ली स्टार्टअप पॉलिसी को अप्रूव कर दिया है। तो इसके अंदर जो है वो अपना बिजनेस ब्लास्टर्स प्रोग्राम जो है वो कॉलेज में भी उसको एक्सटेंड करने वाले हैं। तो ऑफ कोर्स उनके स्कूल्स में ये ऑलरेडी चल रहा है, जिसके अंदर कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के जो है जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने बिजनेस आइडियाज़ प्रपोज करते हैं और उसको जो है गवर्नमेंट हेल्प करती है उन आइडियाज़ को आगे पिच करने के लिए, ठीक है। तो ऑफ कोर्स ये इकोनॉमी के लिए आपके टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, ठीक है। तो अब जो है इसमें क्या है कि जो एंटरप्रेन्योरशिप बढ़ाने की भी बात की जा रही है कि क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के जो बच्चे हैं उनको एंटरप्रेन्योरशिप भी पढ़ाई जाएगी, और जो स्टूडेंट्स स्टार्टअप पे वर्क कर रहे हैं दिल्ली गवर्नमेंट कॉलेजेस में पढ़ते हुए उनको दो साल तक की छुट्टी देने का भी इसके अंदर प्रावधान है। फिस्कल से लेके नॉन फिस्कल इंसेंटिव्स यूथ को देंगी देगी गवर्नमेंट। फिस्कल इंसेंटिव्स कैसे हो सकते हैं, जैसे कि री उनकी रेंटल्स पे जो है उनको पचास परसेंट तक का लगभग जो है साल भर का रीइंबर्समेंट कर दिया। फिर उनके अगर पेटेंट फाइल करना चाहते हैं तो उस पर उनको कुछ रीइंबर्समेंट मिल गया। मंथली अलाउंस उनकी जो ऑपरेशनल कॉस्ट निकालने के लिए उनको कुछ दिए जाएंगे। फिर ऐसे ही ट्वेंटी मेंबर टास्क फोर्स बनाई जा रही है अंडर दिल्ली के फाइनेंस मिनिस्टर, जो कि स्टार्टअप्स को हेल्प करेंगी रजिस्ट्रेशन और अदर एक्टिविटीज़ में। तो टारगेट ये है कि 2030 तक 15,000 स्टार्टअप्स जो हैं वो दिल्ली जो है में आ जाएं, ठीक है। सो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस। तो ये आपके एग्रीकल्चर या इन्वायरमेंट से रिलेटेड टॉपिक है, इसको आप याद रख सकते हो। तो पंजाब गवर्नमेंट ने रिसेंटली पंद्रह सौ रुपये पर एकड़ का इंसेंटिव अनाउंस किया है उन फार्मर्स के लिए जो डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस को अडॉप्ट करते हैं, ठीक है। क्योंकि डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस से आपका पानी बचता है, इसलिए उसको जो है वो प्रमोट कर रही है पंजाब गवर्नमेंट। अब इसमें होता क्या है कि मशीन से डायरेक्टली जो है वो पैडी की जो सीड्स हैं उनको सो कर दिया जाता है, ठीक है। अब इसको हम जो है तर वतर डीएसआर भी कहते हैं, मतलब इसमें हम जब सॉइल आपका मॉइस्चर अच्छा है तभी आप उसको जो है वो आप सो, पैडी को सो कर सकते हो डायरेक्टली, उसको ड्राई फील्ड में आप जो है वो सो नहीं करोगे, ठीक है। तो इस के बेनिफिट्स क्या हैं आपके? ऑफ कोर्स 15 से 20% पानी बचाता है, फिर जो है आपके ग्राउंड वाटर के रिचार्ज को भी जो है वो प्रमोट करता है। क्यों? क्योंकि जो आपका नॉर्मल जो आप जब आप पैडी उगाते हो तो आपके जो है नीचे हार्ड क्रस्ट बन जाती है, लेकिन इसमें क्या कर रहे हो आप, क्योंकि आप मॉइस्चर लेडन जो है सॉइल में आप उसमें जो है डायरेक्ट सीडिंग कर रहे हो, तो आपका जो है वो पानी जो है नीचे हार्ड क्रस्ट नहीं बनेगी। और ये 7 से 10 दिन पहले जो है वो नॉर्मल जो आपकी कन्वेंशनल टेक्निक से पहले जो है ये मैच्योर हो जाती है क्रॉप, तो आपके लिए इसलिए बेटर रहता है, ठीक है। इवन लेबर शॉर्टेज की प्रॉब्लम भी इससे दूर हो जाती है, क्योंकि इसके लिए आपको पैडी नर्सरी नहीं बनानी पड़ती है, आप डायरेक्टली इसकी ट्रांसप्लांटेशन कर सकते हो और जो है 30 दिन जो है जो है आपका जो है बच जाता है एक तरह से, ठीक है। तो अब इसमें कुछ कंसर्न्स भी हैं, ऐसा नहीं कि बहुत अच्छी ये टोटली बहुत अच्छा एक एक टेक्निक है। ऑफ कोर्स इसमें कंसर्न्स ये हैं कि इसको आप लाइट टेक्सचर्ड सॉइल में नहीं आप सो कर सकते, मीडियम से हैवी टेक्सचर्ड सॉइल्स में ही इसको सो किया जा सकता है, आ, लेकिन उसमें भी सैंडी और लोमी जो सैंड वाली जो सॉइल है उसमें आप इसको कल्टीवेट नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें आयरन डेफिशिएंसी होती है और उस उससे क्या होता है फिर आपकी वीड की प्रॉब्लम जो है वो शुरू हो जाती है, मतलब अलग अलग तरह के पौधे जो होते हैं वो वीड की प्रॉब्लम आ जाती है, उसकी वजह से जो है आपके क्रॉप सफ़र कर सकती है, ठीक है। सो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है शिजला। तो ये आपके केरला हेल्थ डिपार्टमेंट जो है उन्होंने शिजला या शिगेला बैक्टीरिया, आपके ऑफकोर्स ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए इंपॉर्टेंट हो गया टॉपिक, तो शिगेला बैक्टीरिया को आइडेंटिफाई किया है। वहाँ पर कासरगोड डिस्ट्रिक्ट में जो है फूड पॉइजनिंग का एक इंसिडेंट मिला है, तो वहाँ पर ये शिजला की जो है वो इन्फेक्शन पाई गई है। तो इस बैक्टीरिया के बारे में देखते हैं। ऑफकोर्स ये आपके इसकी एंटेरोबैक्टर फैमिली का है, मतलब कि आपके इंटेस्टाइन में रहता है और ये इंटेस्टाइन की वजह से इन्फेक्शन कहाँ करता है, क्रिएट कर देता है, और ये डायरिया या bloody stomach pain, bloody stool या फिर इवन फीवर तक की प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देता है। तो ये कैसे होता कैसे है किसी पर्सन को, जब कोई पर्सन कंटेमिनेटेड फूड खा लेता है या फिर अगर किसी पर्सन को ऑलरेडी ये जो है इन्फेक्शन हुई है और उसके आप किसी तरह से उसके एक्सक्रीटा के साथ आप कांटेक्ट में आ जाते हो, मतलब आप उसके कंटेमिनेटेड वाटर में स्विम कर लेते हो या बाथ ले लेते हो, तो आपको ये इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। चार तरह का होता है ऑफकोर्स ये बैक्टीरिया, उसमें जो फोर्थ टाइप है शिजला डिसेंट्री है, ये सबसे सिवियर डिसीज़ करता है बिकॉज इसमें बहुत से टॉक्सिन प्रोड्यूस किए जाते हैं इसके द्वारा, ठीक है। सो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है यूनिकॉर्न्स। तो अभी जो है आपके सेकेंड मई 2022 को इंडिया ने जो है रिकॉर्ड बनाया है, हम हंड्रेड यूनिकॉर्न इंडिया में जो है वो एस्टेब्लिश कर पाए हैं। मतलब आपके जो स्टार्टअप्स जिनकी वैल्यूएशन वन बिलियन डॉलर से ऊपर की होती है उनको हम यूनिकॉर्न कहते हैं। तो इंडिया में अब तक टोटल ऐसे हंड्रेड स्टार्टअप्स हो चुके हैं जिनकी वन बिलियन डॉलर से ऊपर की वैल्यू हो चुकी है, ठीक है।
तो अभी तक की हम प्रोग्रेस देखते हैं तो साल 2021 की अगर हम बात करें तो सिर्फ एक ही साल के अंदर हमने 44 ऐसे स्टार्टअप्स देखे हैं इंडिया में जो वन बिलियन, जो कि वन बिलियन डॉलर से ऊपर पहुंच चुके, मतलब उनकी वैल्यूएशन अब आप देखो तो टोटल वैल्यूएशन उनके ऑलमोस्ट 93 बिलियन डॉलर पहुंच चुकी है। अभी जो हमारा साल 2022 है उसके सिर्फ पहले 4 महीने में ही हमने 14 यूनिकॉर्न्स प्रोड्यूस कर दिए हैं। तो जब से हमने स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव लॉन्च किया है 2016 में, तब से 69,000 स्टार्टअप्स इंडिया में रिकॉग्नाइज किए गए हैं, रजिस्टर किए गए हैं, और ये, ये आंकड़ा भी ऑफकोर्स सेकेंड मई 2022 तक का है। अब इसमें कहा जा रहा है कि 13% जो आपके स्टार्टअप्स हैं वो आईटी सर्विसेज में है, मतलब कि सबसे ज़्यादा स्टार्टअप्स जो हैं आपके रजिस्टर जो होते हैं वो आईटी सर्विसेज में होते हैं। सेकेंड नंबर पर हेल्थ केयर और लाइफ साइंसेज आता है, ठीक है। अब जो आपके एक स्टार्टअप की जर्नी, उसको यूनिकॉर्न बनने तक की जो जर्नी है, उसको हम इंडिया में अगर हम देखें तो सबसे मिनिमम टाइम जो है किसी स्टार्टअप को अगर वन बिलियन डॉलर तक पहुंचने में लगा है तो वो 6 मंथ लगा है, और जिसको सबसे ज़्यादा टाइम लगा है उसको 26 साल का लगा है, ठीक है। तो अब जो है पिछले 4 साल में हम लगभग 66% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देख रहे हैं, और ये हमारे यूनिकॉर्न्स में की ग्रोथ हमारी मतलब हर जो पिछले 4 साल में हम 66% ग्रोथ देख रहे हैं यूनिकॉर्न्स की एडिशन की हमारी इकोनॉमी में, ठीक है। सो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। तो ये आपको पता है कि ये इसमें डेटा अलग-अलग आई जा रहा है, बार-बार हम अपडेट करी जा रहे हैं अपने, तो ये सोशल इश्यूज़ के लिए इंपॉर्टेंट है आपके। तो अब इसमें यूनियन हेल्थ मिनिस्टर जो है उन्होंने नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के जो है फर्टिलिटी से रिलेटेड जो कुछ आपके रिपोर्ट को पब्लिक किया है। तो इसमें टोटल फर्टिलिटी रेट देखा गया है कि हमारी कंट्री में जो है वो 2.2 से कम होकर two point one, two point zero हो चुका है। मतलब 2.1 आपका रिप्लेसमेंट लेवल होता है, उससे नीचे चला गया, मतलब आपकी पॉपुलेशन जो है वो इसके बाद डिक्लाइन शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब जितनी आपकी पॉपुलेशन है, जितने लोग मर रहे हैं उतने लोग बर्थ नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो अब लेकिन सिर्फ 5 ऐसी स्टेट्स हैं इंडिया में जहाँ पर अभी भी रिप्लेसमेंट लेवल से फर्टिलिटी रेट ज़्यादा है, जो कि आपकी स्टेट्स हैं बिहार, मेघालय, उत्तर प्रदेश, झारखंड और मणिपुर। कॉन्ट्रासेप्टिव प्रेवलेंस रेट भी इंडिया में बढ़ रहा है, इंस्टीट्यूशनल रेट भी, इंस्टीट्यूशनल बर्थ का रेट भी इंडिया में बढ़ रहा है, और लेवल ऑफ स्टंटिंग जो है वो बहुत ही मार्जिनली डिक्लाइन हुआ है, तो इसके ऊपर फोकस करने की हमको ज़रूरत है, ठीक है। So now let us see all these topics in English. So the first topic is Aadhaar details for crime inquiry. So recently UIDAI has told the Delhi High Court that if you find, uh, fingerprints at a crime scene, uh, we cannot match them with the Aadhaar database to identify the criminal. So what is the case? So actually Delhi High Court is hearing a case in connection with the 2018 robbery and murder at a jewelry shop, and the prosecution demanded that if, uh, UIDAI can be approached to identify the criminals who have, uh, left their fingerprints or biometric information in the at the crime scene. So Now UIDAI has confirmed that they are unable to do so because, um, Section 29 of the Aadhaar Act, uh, places restriction on such sharing of information, and even the Regulation 3 of Aadhaar Act says that core biometric information collected by the authority shall not be shared with anyone or for any reason whatsoever. Okay, so they have also confirmed that they do not have any such technology to match fingerprints. Okay, they can only use, uh, the biometric information for deduplication purposes. What, what does this mean? So like you go for buying a SIM card, so you put your name into that, okay, then you put your, uh, fingerprint into that, okay. So then what happens is, uh, the Aadhaar database only confirms with yes or no. Okay, so what Aadhaar database is saying that whatever name that you have entered into me and whatever, uh, fingerprint that you have entered into me, they match with each other according to my database. If they don't, then it replies in no. Okay, so it only replies in yes or no binary. It does not allow you to search for the details. Okay, so that is what, uh, UIDAI has confirmed. And UIDAI is, uh, has also confirmed that there are certain exceptions when this information can be revealed. So of course, in the interest of national security, the joint secretary in the central government can, can, uh, allow such sharing of information, especially this biometric information can be allowed in the interest of national security, but that decision will have to be reviewed by an oversight committee, and that decision would be valid for 6 months. And on the order of a court, uh, the biometric information would not be, uh, shared, but individual's Aadhaar number, photograph, or and, uh, demographic information can be revealed only on the order, order of a court. Okay, in that case, no biometric information will be, uh, shared even if the there is a court order for that. So what is the, uh, UIDAI? Of course, it's a statutory authority. It was established under the Aadhaar Act of 2016. Uh, till now, it has about, uh, issued about 68 crore Aadhaar numbers, and it falls under the uh, Ministry of Electronics and Information Technology. So the next topic is startup policy of Delhi. So this is of course a topic for your economics section. Uh, so Delhi government has recently approved this Delhi startup policy, and it aims to extend the Business Blasters program of Delhi government to colleges also. So of course this program is being run, uh, in the schools where, uh, students from class 11 and 12, they propose business idea, and the government helps them in pitching, uh, these ideas to bring them into shape. Okay, so of course this policy also says that, uh, uh, they will, uh, the government will start, uh, teaching entrepreneurship to students, uh, belonging to class, uh, 9 to 12, And students who are working on startups and they are studying in Delhi government colleges, they will be able to seek up to 2 years of leave to work on their businesses. And of course, apart from that, uh, fiscal and non-fiscal incentives to the youth have been announced, like reimbursement on rentals, reimbursement on, uh, patent filing fee, uh, and even, uh, operational or employee cost of the, uh, startups will be taken care of, uh, at the monthly level. And apart from that, a 20-member task force has been, uh, formed, uh, which will help these startups to register themselves, uh, and this will of course, uh, be headed by the Delhi's finance minister. Uh, the aim, of course, is to have at least 15,000 sp-, uh, startups by 2030 in Delhi. Of course, the, they, they want to support at least 15,000 startups by 2030. So the next topic is direct seeding of rice. So this is a topic for your agriculture or environment section. So Punjab government has recently announced 1500 incentives per, ac-, per acre for farmers who will adopt direct seeding of rice. Uh, but of course, this technique is very famous for, uh, saving water. In this technique, you sow, uh, the paddy seeds directly into the soil using machine, and it, the, the paddy seeds are sown on, uh, they are pre-sown, uh, they are sown only in the, uh, moisture laden soil, and they are not, uh, sown in dry fields. Okay, so that, uh, eliminates a lot of, uh, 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 that em-, eliminates the need to have a lot of water in the fields, because you're not, uh, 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 sowing it in, uh, dry fields. So of course it saves about 15 to 20% of water, and it also prevents the uh, it also offers groundwater recharge because it prevents the development of hard crust, which, uh, generally gets, uh, de- uh, deposited under the, uh, plow layer, uh, when you go for the conventional, uh, paddy cultivation. And it also, uh, matures earlier than the traditional technique. Okay, so but there are concerns also, like, uh, you cannot sow it in the light textured soil, and you can sow it in only medium to heavy textured soils. But also sandy and loamy soil, you cannot cultivate, uh, this, uh, direct, you cannot go for direct seeding of rice in, uh, sandy and loamy sand, because it, uh, it's these soils suffer from severe iron deficiency and there will be higher weed problem in it. Okay, so the next topic is Shigella or Shigella. So this is of course a topic for your from your science and technology, uh, section. Uh, so Kerala Health Department has identified this Shigella bacteria as the cause of food poisoning, uh, incident in Kasargod district. So what this, uh, bacteria is, of course, it's a Enterobacter family. It belongs to the Enterobacter family, which resides in your inst-, intestine and causes infection there, uh, like, uh, diarrhea, s-, uh, bloody stool, uh, stomach pain and fever. Uh, so it, uh, gets, uh, it, uh, it is of course, uh, uh, The person gets uh, the, the person suffers from this infection when uh, someone consumes contaminated food, or it can also be spread by direct or indirect contact with the excreta of the patient. So in case you uh, take a bath or uh, swim in contaminated water, you are prone to uh, get in this infection. So there are four types of these bacteria, and the fourth type causes the most severe disease because of the toxins that it produces. So the next topic is unicorns. So the it is of course a topic for your economic section, and uh, India has scored a very impressive uh, 100 in the in terms of uh, having the 100th unicorn in uh, uh, on the 2nd of May this uh, th that is this uh, last uh, last week. So what is a unicorn? So basically it's a startup which has reached uh, a valuation of more than one, one billion dollars. And what has been the progress of these uh, unicorns and startups in India uh, so far? So only in the year 2021, uh, 44 startups reached the unicorn stage. And uh, in the first 4 months of 2022, almost 14 unicorns have been witnessed by India. So almost 1 out of every 10 unicorns globally belong to India. And uh, uh, since the launch of the Startup India initiative in 2016, we have seen almost 69,000 startups uh, being recognized by the country uh, till 2nd May 2022. And most of them uh, belong to the IT sector. 13% of these uh, startups belong to IT sector. And the second one, of course, is uh, healthcare and life sciences. So uh, it, it has been observed, observed that any startup that reaches the unicorn stage, the minimum time taken by a startup to reach the unicorn state, uh, stage is 6 months, and the maximum time that a startup had, had taken to reach the unicorn stage is 26 years. Okay, in the last 4 years, we have seen 66% year on year growth in terms of additions of uh, unicorns every year. Okay, so the next topic is National uh, Family Health Survey. So this is a topic for your social issues, and the Union Minister of Health and Family Welfare has released this uh, data of uh, National Family Health Survey 5, and it says that total fertility rates in India has declined from 2.2 to 2.0 at the national level, which means uh, of course the replacement uh, the replacement level of fertility is 2.1. So it means that uh, when uh, the figure is going, uh, when the figure has uh, grown beyond uh, below this level, it means that the population will start declining from now. And only 5 states have uh, have been have been witnessing a fertility rate of uh, more than 2.1, uh, and uh, India has also witnessed a contraceptive prevalence rate of uh, of, of about 67%, which is uh, much higher than the uh, last survey. And we have also seen an increase in the institutional births, uh, but the level of stunting which has been witnessed among children has declined just marginally uh, from 38 to 36% for India since the last 4 years. Okay, so this there are many uh, elements of this National Family Health Survey, and this is, this one is of course relating to the uh, health of children and of course the population uh, and the fertility. Uh, uh, these are the findings on fertility that has been shared by the National Family Health Survey number 5. Okay, so these were our topics for today. We'll meet next time on Monday now. Until then, goodbye and take care.